Namaskar Dosto, कैसे हैं आप? आशा करता हूं कि आप बहुत ही बढ़िया से होंगे। दोस्तों, कब्जियत ये हमें तभी होती है जब हमारा बावल मूवमेंट, मतलब जो लार्ज इंटेस्टाइन का पैरास्टेटिक मूवमेंट होता है, जिग जैग मूवमेंट होता है, जिससे हमारा स्टूल पूरा नीचे तक जाता है और एनएस के थ्रू बाहर निकल जाता है बड़ी आसानी से। अगर ये मूवमेंट ख़राब हो जाए या स्लो हो जाए तो आपको Constipation की प्रॉब्लम होती है, कब्जियत की समस्या होती है। और साथ ही साथ जो आप खाना खाते हैं फिर वो पेट में जाता है, पेट से हमारे स्मॉल इंटेस्टाइन में जाता है, वहाँ से पूरे जूसेस जो हैं वो अंदर शरीर के अंदर चले जाते हैं। जितना भी कार्ब है, प्रोटीन है, विटामिन है, सब शरीर के अंदर चले जाते हैं। अगर ये कम जाए, कम एब्जॉर्ब हो या बहुत ज़्यादा एब्जॉर्ब हो, पानी बहुत ज़्यादा एब्जॉर्ब हो, तब भी हमें Constipation की प्रॉब्लम होती है। तीसरा, अगर आपके इंटेस्टाइन में जो बैक्टीरिया फ्लोरा है, जो जूसेस हैं जैसे कि बाइल और जैसे कि गैस्ट्रिक पेप्सिन वगैरह, जो भी एंजाइम्स हैं, जो बैक्टीरिया फ्लोरा है, अगर उनमें कमी आ जाती है और आपका डाइजेशन स्लो हो जाता है तो आपको Constipation की प्रॉब्लम होती है। और चौथा, अगर आपके शरीर में हार्मोन्स की कमी हो जाए, खासकर थायराइड हार्मोन की कमी हो जाए, आपको हाइपोथायरॉयडिज्म की समस्या हो, तब आपको Constipation की प्रॉब्लम होती है। तो कब्जियत ये बहुत कॉमन समस्या है, ये अमूमन हो ही जाता है और कब्जियत एक बार होने के बाद पूरी तरीके से ठीक होना बहुत मुश्किल होता है। एक ऐसी Homeopathic Medicine है, इसके साइड इफ़ेक्ट बिल्कुल नहीं है, इसे आप लंबे समय तक यूज़ करेंगे और सिर्फ एक ही दवा है, लंबे समय तक यूज़ करेंगे तो आपकी समस्या, ये कब्जियत की समस्या हमेशा के लिए ठीक हो सकती है। आज हम उसी Bio Chemic Combination के बारे में जानेंगे। आज हम Bio Chemic Combination number 4, जो कि Constipation की बहुत ही effective medicine है। हाँ, इसे थोड़ा लंबा लेना पड़ता है, ये कोई लग्जेटिव नहीं है आप खाए और आपका Constipation ठीक हो गया, नहीं। लेकिन अगर आप 15 दिन लेंगे और आपका Constipation धीरे धीरे ठीक हो जाएगा तो ये दवा बहुत ही इफेक्टिव है। चलिए आज हम इस दवा के बारे में जानेंगे। मैं डॉक्टर विक्रम, आपका मेरे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो शुरू करने से पहले आप सबसे ये गुजारिश है कि प्लीज़ इस वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा। चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को ज़रूर से दबाएं। मैं ऐसे ही वीडियोस लाता रहता हूँ। मेरा email ID kirtivikramsinghparihar@gmail.com है, वहाँ पर जाके आप मेल कर सकते हैं। कोई भी समस्या हो तो आप पूछ सकते हैं, कोई भी जानकारी अगर चाहिए तो आप लिख सकते हैं, मैं आपको आंसर देने की कोशिश करूँगा। मैसेज सेक्शन में भी आप मैसेज करें, अगर आपको समस्या है तो मैं आपको आंसर देने की कोशिश करूँगा। इसके अलावा मैं किसी को भी ऑनलाइन अपॉइंटमेंट नहीं देता हूँ, कोई भी ऑनलाइन प्रिस्क्रिप्शन सिस्टम नहीं है और ना ही मैं किसी को मेडिसिन भेजता हूँ। चलिए टॉपिक की तरफ चलते हैं। आज की मेडिसिन है बायोकेमिक कॉम्बिनेशन नंबर 4। दोस्तों, बायोकेमिक साल्ट, जिसे हम सुचलर साल्ट भी बोलते हैं, डॉक्टर सुचलर ने लगभग तो लगभग डेढ़ सौ दो सौ साल हो चुके होंगे, उस समय उन्होंने बताया था कि हमारे शरीर में 12 साल्ट्स होते हैं, उनकी कमी या अधिकता के कारण हमें बीमारी हो जाती है। जैसे कैल्शियम की कमी के कारण हमारा हड्डियाँ कमज़ोर हो जाती है, वैसे ही तो उन साल्ट्स के बारे में उन्होंने जानकारी दी और उन साल्ट्स में की कमी के कारण कौन-कौन सी बीमारी होती है और कब आपको उन साल्ट्स का यूज़ करना होता है, ये बताया। फिर बाद में उन साल्ट्स का कॉम्बिनेशन बनने लगा और अलग-अलग कॉम्बिनेशन बने अलग-अलग डिसीजेस के लिए, जैसे कि कॉम्बिनेशन नंबर 1 एनीमिया के लिए और combination number 4 biochemic combination number 4 constipation के लिए। ये कॉम्बिनेशन बहुत ही इफ़ेक्टिव कॉम्बिनेशन है कब्जियत को ठीक करने के लिए। सबसे पहले जानते हैं इसके अंदर कौन-कौन सी मेडिसिन मिली हुई है और वो क्या करती हैं। उसके बाद मैं इसको लेने का तरीका बताऊंगा और सबसे लास्ट में मैं अपना एक्सपीरियंस भी शेयर करूंगा। मैंने अपने पेशेंट्स को दिया, उनको कैसे रिजल्ट्स मिले, ये भी मैं आपको बताऊंगा। चलिए सबसे पहले जानते हैं इसके अंदर मिली हुई मेडिसिन। सबसे पहली मेडिसिन इसमें जो सबसे इंपॉर्टेंट मेडिसिन लगती है मुझे Constipation के लिए बायोकेमिक कॉम्बिनेशन में बायोकेमिक साल्ट साइलिशिया, ये सिक्स एक्स में मिली हुई है। दोस्तों, साइलिशिया एक ऐसी दवा है जो पैरास्टेटिक मूवमेंट को बढ़ाती है, Constipation को ठीक करती है। स्टूल आपका जो मल है वो बहुत ज़्यादा अगर हार्ड है तो Constipation में साइलिशिया बहुत कारगर दवा है और बहुत ही अच्छे रिजल्ट्स मिलते हैं। इसको लेने से गैस में भी आराम लगता है, इसको लेने से Constipation में भी आराम लगता है और इसको लेने से पेट के दर्द में भी आराम लगता है। दूसरी जो बायोकेमिक मेडिसिन है वो है नेट्रम म्यूर। दोस्तों, अगर आपके शरीर में साल्ट्स की कमी है और ख़ासकर आपके शरीर में सोडियम की कमी रहती है हल्की, तो आपका जो खाना आप खाते हैं उससे एब्जॉर्प्शन ज़्यादा करता है हमारा शरीर, और हमारा शरीर अगर एब्जॉर्प्शन ज़्यादा करेगा तो स्वाभाविक बात है कि स्टूल काफ़ी हार्ड हो जाएगा। नेट्रम म्यूर बहुत ही इफेक्टिव मेडिसिन है लीवर के लिए भी और बहुत ही अच्छे रिजल्ट्स मिलते हैं। नेट्रम म्यूर लेने से बाइल जो जूसेस हैं वो बढ़ते हैं और लीवर का फंक्शन इम्प्रूव होता है। नेट्रम म्यूर इसमें थ्री एक्स में मिली हुई है और नेक्स्ट मेडिसिन है काली म्यूर। दोस्तों, अगर आपका स्टूल मल क्ले लाइक हो, बिल्कुल आ, मिट्टी जैसा हो और अच्छे से पेट साफ ना होता हो, एक बार जाएं उसके बाद फिर से आपको ऐसा लगे कि पेट साफ नहीं है, फिर से जाना पड़े, ऐसा अगर आपको लगता है तो काली म्यूर बहुत ही इफेक्टिव मेडिसिन है। आपको आंव की समस्या है तो काली म्यूर बहुत ही इफेक्टिव मेडिसिन है। काली म्यूर इसमें थ्री एक्स में मिली हुई है और नेक्स्ट मेडिसिन है कैलकेरिया फ्लोर, और कैलकेरिया फ्लोर भी थ्री एक्स में मिली हुई है। दोस्तों कैलकेरिया फ्लोर Constipation की बहुत ही इफेक्टिव मेडिसिन है। अगर आपका स्टूल बहुत हार्ड है, अच्छे से नहीं हो रहा है, मोशन होने के बाद फिर से आपको जाने का मन करता है, तो मेडिसिन बहुत ही इफेक्टिव है। ये थी इस बायोकेमिक कॉम्बिनेशन में डली हुई बायोकेमिक साल्ट्स। अब चलते हैं कैसे आपको यूज़ करना है। तो बहुत ही सिंपल है दोस्तों, लगभग आधा कप गुनगुना पानी लीजिए, उसमें अगर आप एडल्ट हैं तो लगभग आठ से दस गोली डालिए। इसे थोड़ा ज़्यादा डालना पड़ता है तो आठ से दस गोली डालिए और खुल जाएगा और उसे चाय जैसा पी लीजिए। और उसके बाद सुबह एक बार ऐसा करिए, सुबह लीजिए खाली पेट, रात में खाना खाने के लगभग आधे घंटे बाद आधे कप पानी में आठ से दस गोली डाल के घोल के आप इसे पी लीजिए। बस सुबह और शाम इसका सेवन करना है और इसे आप लगातार यूज़ करें। ये कोई लग्जेटिव नहीं है तो तुरंत आपको आराम किसी किसी को लग जाता है, लेकिन मोस्टली तुरंत आराम नहीं लगता है। इसको लेते लेते लगभग दस दिन हो जाएंगे तब आपको आराम लगेगा और Constipation ठीक होगा। अगर आप इसे दो महीने तक लेते हैं तो Constipation की प्रॉब्लम अगर आपको सालों से है तो ये दवा आपके लिए सबसे इफ़ेक्टिव सूटेबल मेडिसिन है विदाउट एनी साइड इफ़ेक्ट। ज़रूर लीजिएगा सुबह शाम, बहुत ही अच्छे रिजल्ट मिलेंगे। मैंने कई पेशेंट देखे हैं Constipation के लिए और मैंने बहुत सारी मेडिसिन दी है, जैसे कि एलुमिना, ब्रायोनिया, प्लम्बम मेट, बहुत ही इफ़ेक्टिव मेडिसिन है, नक्स वोमिका भी। लेकिन कई बार ऐसा होता है कि इन मेडिसिन से भी आराम नहीं लगता है तो आप बायोकेमिक साल्ट इन मेडिसिन के साथ देते हैं। Biochemic combination number चार हमेशा Constipation में यूज़ करना चाहिए। लगभग आठ से दस गोली आधे कप गुनगुने पानी में सुबह शाम देने से पेशेंट को बहुत आराम लगता है और Constipation ठीक होता है बहुत जल्दी। तो आप ज़रूर ये मेडिसिन लीजिएगा। ये मेडिसिन आपको होम्योपैथिक शॉप में आसानी से मिल जाएगी और अगर आप पंद्रह ग्राम की छोटी वाली फ़ाइल लेते हैं तो लगभग सौ रुपये की ये पड़ती है और वो लगभग पंद्रह दिन आराम से चलती है। तो काफ़ी कॉस्ट इफ़ेक्टिव है और काफ़ी ज़्यादा इफ़ेक्टिव है, तो आप इसका उपयोग Constipation में ज़रूर करिएगा। दोस्तों आशा करता हूँ कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो। अगर अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो के नीचे एक लाइक का बटन दिया गया तो उसको दबाना बिल्कुल भूलिएगा। यहाँ पर एक रेड कलर का सब्सक्राइब का बटन दिया गया तो उसको भी दबा दीजिए। उसके बगल में एक बेल आइकन है तो उसको भी दबा दीजिए। मैं ऐसे ही knowledgeable homeopathic related, disease related videos लाता रहता हूँ, तो उसको देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। दोस्तों नीचे एक शेयर की बटन दीजिए, ज़रूर इस वीडियो को शेयर करिएगा। नीचे कमेंट सेक्शन है, मैसेज ज़रूर करिएगा। इस वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब करने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आज के लिए बस इतना ही, कल फिर मिलते हैं। जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद। Thank you so much.